नमस्ते दोस्तों। दोस्तों आज मैं आप लोगों को Arunachal Pradesh public service commission जो कि उसका प्रीलिम्स एग्ज़ाम जो है कि नवंबर को होने जा रहा है, तो उसका Admit Card जो अभी वेबसाइट पे अवेलेबल हो चुका है उसको कैसे डाउनलोड करना है और कैसे अपना Mobile phone पे पीडीएफ पे सेव करके रख सकता है उसको मैं आप लोगों को आज इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो सबसे पहले आपको गूगल या क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और ओपन करके वहाँ पे आपको टाइप करना है A P P S C dot G O V dot in, ऐसे टाइप करके आपको सर्च करना है। तो ऐसे सर्च करेगा तो Arunachal Pradesh Public Service Commission का ऑफिशियल वेबसाइट का होम पेज जो आपको नज़र आएगा। तो ये आप देख सकते हो Arunachal Pradesh Public Service Commission, ये जो होम पेज है। तो ये जो इसका ऑफिशियल वेबसाइट का होम पेज है आप इसको देख सकते हो। उसके बाद अगर आप Mobile phone पे यूज कर रहे तो आपको राइट साइड कोने पे थ्री डॉट है, वहाँ पे क्लिक करना है और वहाँ पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल अप करके यहाँ डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करना है। उसमें क्लिक करेगा तो क्या होगा कि आपका Mobile phone पे भी व्यू जो है कि थोड़ा सा बेहतर होगा। उसको ओपन नहीं करने से क्या होता है कि इनकम्प्लीट व्यू होता है, लेकिन उसको ओपन करने के बाद कंप्लीट व्यू अच्छा से व्यू जो आएगा। तो इसलिए आपको ऐसे ओपन करना है, नहीं करके भी आप कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे राइट साइड कोने पे आपको कैंडिडेट्स कॉर्नर है, इसका नीचे जाके यहाँ पे बहुत सारा है और यहाँ पे Admit Card करके एक आप देखने को मिल सकता है Admit Card. तो उस Admit Card पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। तो मैं थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे Admit Card है, उसमें क्लिक करना है और क्लिक करने के साथ साथ यहाँ पे डाउनलोड, डाउनलोड का ऑप्शन है, तो डाउनलोड ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो उसमें क्लिक करने के साथ साथ यहाँ पे लॉगिन फॉर्म आएगा। तो यहाँ पे आपको तीन चीज़ ज़रूरी है, मोबाइल नंबर जो रजिस्टर मोबाइल नंबर, उसके बाद आपका पासवर्ड, उसके बाद कैप्चा, तो लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन पासवर्ड भूल गया बोलने से यहाँ पे फॉरगॉट पासवर्ड पे जाना है और जाके मैं आप लोगों को अभी दिखा देता हूँ कि वहाँ पे कैसे जाना है। फॉरगॉट पासवर्ड पे जाके और वहाँ पे फिर से नया एक पेज मिलेगा फॉरगॉट पासवर्ड का। तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना होता है जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है। जब आप A P C S का जो फॉर्म फिलअप कर रहे थे उसमें जो मोबाइल नंबर दिया था वो रजिस्टर मोबाइल नंबर है, उसको डालना है। उसके बाद आपको ये कैप्चा डालना है। उसके बाद गेट ओ टी पी पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ओके करना है। तो गेट ओ टी पी पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ ओके करना है और ओके करने के बाद नीचे पे आपको ओ टी पी डालने का एक ऑप्शन जो मिलेगा, तो वहाँ पे आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओ टी पी जो एस एम एस के तौर पे आएगा, उस एस एम एस को आपको यहाँ पे देख के डालना है नंबर को, जो भी नंबर है, और सबमिट कर देना है। ओटीपी जो आपका नंबर पे या फिर आपका ईमेल आईडी पे भी आ सकता है, उसको डालने के बाद यहाँ नया पेज आएगा, वहाँ पे न्यू पासवर्ड आप क्रिएट कर सकते हो और नया पासवर्ड बना के यहाँ पे कैप्चा को अच्छा से डाल के उसके बाद आपको सबमिट कर लेना है। और आपको एक चीज़ याद रखना है कि आपका पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड दोनों जो सिमिलर होना है, एक भी आगे पीछे नहीं होना है। और कैप्चा भी नंबर्स होने से नंबर्स और अल्फ़ाबेट होने से अल्फ़ाबेट, कैपिटल होने से कैपिटल, स्मॉल होने से स्मॉल, ऐसे करके आपको कैप्चा को भी डालना है, नहीं तो आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। उसके बाद आप कैप्चा वगैरह डाल के सबमिट कर देना है। और सबमिट करने के बाद ये जो आपको क्या होगा कि आपका पासवर्ड जो सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा। देखिए आप यहाँ पे congratulation your password has been change successfully, आपको ओके करना है। तो ओके करने से ये जो आपको होम पेज पे लेके चला जाएगा, Arunachal Pradesh public service commission, इसका होम पेज पे लेके चला जाएगा। और यहाँ से आपको क्या करना है, फिर से फिर से वही Admit Card वाला ऑप्शन पे क्लिक करके और डाउनलोड पे क्लिक करना है। और यहाँ पे लॉगिन फॉर्म है, यहाँ पे आपको तीन चीज़ चाहिए, mobile register mobile number, password, उसके बाद कैप्चा। तो ये तीन चीज़ को अच्छा से डाल लेना है और डाल लेने के बाद आपको लॉगिन पे क्लिक करके लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देता हूँ और लॉगिन पे क्लिक करने के बाद उसके बाद जो भी है आपका अंदर पे जो भी है सब कुछ निकल जाएगा। तो लॉगिन करने के साथ साथ यहाँ पे कुछ ऐसे इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलेगा, print application, view and print admit card. तो आपको प्रिंट एप्लीकेशन प्रिंट नहीं करना है, आप व्यू करना चाहता है तो कर सकता है, लेकिन प्रिंट Admit Card पे आप क्लिक करना है और प्रिंट Admit Card पे एक बार सिर्फ क्लिक करना है और एक बार क्लिक करने के बाद थोड़ा रुकना है और ये ऑटोमेटिकली आपका Admit Card जो है कि डाउनलोड हो जाएगा। तो एक बार क्लिक हो गया और ये, ये जो डाउनलोड हो रहा है मेरा ये जो Admit Card जो अब भी ये जो डाउनलोड हो गया, ओपन हो रहा है। तो ये जो आधा कुछ चीज़ें को मैंने बंद किया है, ये जो प्राइवेसी और सिक्योरिटी के लिए बंद किया है, इसको आप लोग भी समझना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Arunachal Pradesh public service commission Itanagar admit card, और यहाँ पे बहुत कुछ है, उसके बाद नीचे में भी बहुत कुछ है। तो ऐसे करके डाउनलोड करके राइट साइड कोने टॉप पे और क्लिक करके प्रिंट पे क्लिक करके आप इसको पीडीएफ का फॉर्म पे अपना Mobile phone पे अपना एसडी कार्ड या फिर फ़ोन मेमोरी पे सेव करके रख सकते हो पीडीएफ के फॉर्म पे।
या फिर आप वही राइट कोने के तीन डॉट पे क्लिक करके आप उसको व्हाट्सएप पे किसी को शेयर भी करना चाहे तो कर सकते हैं। उसके बाद मोबाइल फ़ोन पे सेव करके रख के उसके बाद आप बाद में जब भी चाहे इसको प्रिंट कर सकते हो, साइबर पे ले जाके आप बस पीडीएफ को दे के प्रिंट करवा सकते हो, ऐसे करके कर सकते हो। तो मैं आशा करूँगा कि आशा करूँगा कि मेरा ये वीडियो जो है कि आप लोगों के लिए हेल्पफुल हुआ होगा। उसके बाद मैं आप सभी को बेस्ट विशेष देना चाहूँगा कि ऑल द बेस्ट, कि अच्छा से अपना एपीसीएस प्रीलिम्स एग्ज़ाम को दीजिए, उसके लिए ऑल द बेस्ट सभी को। उसके बाद इस तरह के वीडियोस देखने के लिए आप मेरा YouTube Channel Subscribe कर सकते हो और मेरा Instagram पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो और मुझे Facebook पेज पे भी फॉलो कर सकते हो। उसके बाद Twitter पे भी मैं एक्टिव हूँ, वहाँ पे भी मैं आप सब मुझे फॉलो कर सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए एक वीडियो और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.